गुरुजी, लख लख शुक्राना आपके चरणों में बैठ के आपके सिमरन करने की सेवा देने के लिए आपको लख लख शुक्राना। गुरुजी हमारे अंग संग रहते हैं, हमेशा अंग संग रहते हैं, ये हमें निशानी इसका भी छोड़ी जाते गुरुजी। गुरुजी हमेशा अपने जो जैसे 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 हमें चलाना चाहते हैं हम ऐसे ऐसे ही चलते हैं। गुरुजी के मर्जी के बिना हम कुछ ना कर सकेंगे, कभी ना कर सकते हैं, ना कर पाते हैं। इसी तरह ही गुरुजी के साथ जुड़ने के बाद गुरुजी के पास जब आप अपनी ज़िंदगी को अर्पण कर देते हो, सरेंडर कर देते हो तो कर देते हो तो उन, उन्होंने उसी हिसाब से ही हमारा ज़िंदगी को चलाते हैं। जैसे लॉकडाउन से चल रहे हैं, घर में बैठ के गुरुजी के सिमरन करती हूँ, गुरुजी को मंत्र पाठ करती हूँ, जप करती हूँ, जल प्रसाद चाय प्रसाद देती हूँ, इसी तरह ही चलती रहती हूँ। दिन में <clears throat> सारे आंटियों की सत्संग सुनती हूँ। ब्लेसिंग्स पेज में सोनिया आंटी के सत्संग भी सुने बिना रात को नींद नहीं आती है। डेली कोशिश करती हूँ सोनिया आंटी की सत्संग, लाइव सत्संग अटेंड करूँ। सिमरन पेज में भी सत्संग आते हैं, कभी लाइव अटेंड करती हूँ, कभी बाद में पुराने संगतों की अटेंड करती हूँ। गुरु जी के महिमा दिन भी दिन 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 जानने का सौभाग्य हो रहा है घर बैठे ही। ये हमारे लिए बहुत बड़ा एक वो है, सौभाग्य है हम सब लोगों का। घर बैठे हम ईश्वर के लिए, ईश्वर को जान पा रहे, ईश्वर की महिमा को व्याख्यान सुन पा रहे। तो ऐसे ही जैसे अभी चल रहे, बड़े मंदिर जाना बंद है, ज़्यादा सत्संग भी नहीं होते हैं, बाहर जाके अटेंड करने वाले जो सत्संग होता है ऐसे नहीं कर पाती हूँ। घर के काम काज इसी में ही बिजी रहती हूँ, तो कभी-कभी उदास हो जाती हूँ। लेकिन गुरुजी जो तो सबकी जानी जान है, सबके मन का सब कुछ पढ़ लेते हैं। गुरुजी उसी टाइम हमें खुश कर देते हैं, उसी टाइम हमारे मन, मन में क्या चलते हैं उस पढ़ लेते हैं और उसी टाइम आपके सामने उसी को पूरा कर, कर देते हैं। सोनिया आंटी के डेली मैं सत्संग सुनती हूँ और सोनिया आंटी बोलती है कि इकतीस थर्टी फर्स्ट को सत्संग रखी है उन्होंने अपने घर में। तो ये भी पता लगता है कि सोनिया आंटी रोहिणी में ही रहते हैं। तो डेली मैसेज भी करती हूँ मैं, सोनिया आंटी आपका एड्रेस भेज दीजिए प्लीज़, सत्संग में अटेंड करना चाहती हूँ आपका अटेंड। तो सोनिया आंटी ज़रूर भेजेंगी, अभी टाइम नहीं हुआ तो ऐसे ही बहुत सारे लोग होते हैं, मैसेज कभी आते ना आते तो डेली मैं इस गुरुजी के पास अरदास करती कि गुरुजी आप चाहोगे तभी सत्संग में जा सकती हूँ, अदरवाइज़ मैं लक चालू कि मैं आपके सत्संग थर्टी फर्स्ट सत्संग अटेंड करूँगी तो आ नहीं सकती हूँ, अगर आप नहीं चाहते हो तो बुलावा, आपके बुलावा ना हो तो हम तो जा ही नहीं सकते। लेकिन पता लगते जैसे ही सुनती हूँ सोनिया आंटी बोलती है मैं रोहिणी में रहती हूँ, और लगता है मैं खुद ही रोहिणी में रहती हूँ तो इतना पास होके गुरुजी के एक बार दर्शन करके आऊँ। तो गुरुजी के पास अरदास करती, कर रही थी डेली। तो अचानक गुरुजी ने देखिए कैसे बच्चों ने जैसे अरदास किया कि सत्संग अटेंड करने के लिए मैं सोच रही थी, तो अचानक गुरुजी ने मुझे फर्स्ट जनवरी को बड़े मंदिर के ई पास दिला दिए। हाँ, अचानक गुरुजी ने मैसेज भेज दिया जैसे कि चल तू सत्संग अटेंड करने के लिए सोच रही है, आ जा तू मेरे पास, मैं बड़े मंदिर में तुझे बुलाती हूँ, बड़े मंदिर में आके दर्शन करके जा। तो हुआ ऐसे ही कि जैसे जब से ई पास देना स्टार्ट हुआ बड़े मंदिर के लिए, तो ऑनलाइन हमेशा कोशिश करती हूँ, जब भी बैठती हूँ मंडे के और फ्राइडे पता है मंडे के लिए, सैटरडे संडे बैठती हूँ मंडे के लिए तो दिखाते हैं sorry seats are full not available, और नेक्स्ट डेट के लिए अगर फ्राइडे के लिए ट्राई करती हूँ तो तब दिखाते हैं कि अभी तक ओपन नहीं हुआ, ट्राई ट्राई अगेन बाद में। तो ऐसे इसी तरह से चल रहे थे, इसी तरह से चल रहा था, हो नहीं रहे थे बुकिंग, ये बस मिल ही नहीं रहा था। लेकिन बहुत मन कर रहे थे कि एक बार बड़े मंदिर भी जाऊं या कहीं पे भी गुरुजी के सत्संग हो जहाँ पे हो अटेंड करूँ, कि बीच बीच में अच्छा लगता है अभी जाके गुरुजी के वहाँ बैठना, मन बहुत शांति मिलता है। तो इसी में चल रही थी। मेरे एक आंटी फ्रेंड आंटी भी है, तो उनके साथ भी मेरा ऐसे ही प्लानिंग होता था कि तुम भी ट्राई करो। हमने, हमें पता लगा था कि एक ही पास में दो जनी को अलाउ करते हैं। तो रूपा आंटी मेरे एक सहेली आंटी है, तो वो बोल रही थी मैं ट्राई करूँगी, अगर मुझे मिल गया तो तुम चले जाना और तुम्हें मिलेगी तो मैं चली जाऊँगी करके हम ऐसे ही ट्राई करना। तो ट्राई करते करते होते नहीं थे, तो बीच में कुछ दिन ऐसे ही चुप हो गए, बैठ गई थी। ऐसे हो जाता है ना निराश होके कि चलो ठीक है देखती हूँ आगे से, और अगर डेली खुल जाएंगे तो शायद मिलना और आसान हो जाएगा, इस तरह से वो कर रही थी। तो फिर ऐसे ही हुआ अचानक एक दिन, दो तीन दिन पहले मेरी एक और एक सहेली है फ्रेंड पूजा आंटी, उन्होंने मुझे फ़ोन किया। मैं खाना बना रही थी दिन में, तो बोल रही थी कि आंटी आपसे एक इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आपको कॉल की हूँ। तो मैंने बताइए बताओ। तो बोल रही थी कि छतरपुर मेट्रो स्टेशन में उतरने के बाद वहाँ पे मिल जाते शटल सेवा, ऑटो, मतलब बड़े मंदिर जाने के लिए कन्वेंस मिल जाते हैं। हाँ मिल जाते हैं, ऑटो भी, कोई सेवा भी मिल जाए तो आप वहाँ से भी ले लेना, कोई वो नहीं, डर वाली बात नहीं, वहाँ पे वो सब भी होते हैं कि अभी, लेकिन अभी का पता नहीं, अभी तो बहुत दिन से बंद है, अभी का क्या है, लेकिन ऑटो भी मिल जाते हैं। तो उन्होंने बोला कि मुझे मिला है ई पास, हाँ कल ही कल के लिए ही मिला है, एक बजे की टाइम है। तो मैंने बोली, वाह वाह वाह, बहुत अच्छा है, आपको मिल गई, हमने तो इतने दिन से ट्राई कर रहे थे, हमें तो मिले नहीं थे। तो आप जाओ गुरुजी को दर्शन करके आओ, शुक्राना करके आओ। तो वो बोली कि हाँ शुक्राना तो मुझे करनी करनी जाना है, गुरुजी ने इतने बड़ा ब्लेसिंग किया है मुझे। तो मैंने बोले अच्छा कैसे? तो बोली कि उनकी छोटी वाली बेटी अभी ट्वेल्थ दे के पास की थी, तो उनकी डीयू में एडमिशन हो गया है इकोनॉमिक्स ऑनर्स में। उन्होंने बहुत उसमें थी, शायद पूजा आंटी भी बैठ के आज ये सत्संग सुन रही है, पूजा आंटी के ये सत्संग मैं अभी शेयर कर रही हूँ। तो उन्होंने बोला कि बेटी के इकोनॉमिक्स में ही ऑनर्स मिल गया है, वो भी साउथ कैंपस में, कॉलेज का नाम अभी मुझे उतना पता नहीं, बहुत अच्छे कॉलेज में साउथ कैंपस में मिल गई है। तो गुरुजी के महिमा देखिए, गुरुजी कैसे बच्चों को अपने एक बोलते हैं ना शरण में लेके उनको सारे कल्याण करते, ब्लेसिंग करते। तो मैं तो सुन के बहुत खुश हुई, शुक्राना वो भी शुक्राना करके आई। तो जैसे ही मैंने उनके बात सुनी है कि उनको ई पास मिल गई, तो मेरे अंदर से भी एक एकदम से खलबली सी मच गई कि मैं इतने दिन से ट्राई कर रही हूँ गुरुजी प्लीज़ अब मैं मुझे नहीं मिल रहा है ई पास, आप बुला नहीं रहे हो, मुझे आपके पास आना है। तो और इससे पहले जैसे हम लोग फेसबुक ग्रुप में हैं, सबको ही पता है, जो लोग फेसबुक गुरुजी के सारे ग्रुप में हैं, जो भी गुरुजी के पोस्ट होते हैं उसमें से बोलते हैं गुरुजी के मैसेज आते रहते हैं, गुरुजी आपको मैसेज देते हैं उसी के थ्रू। तो कुछ दिन पहले मैं ऐसे एक मैसेज मेरे पास आई थी, मैंने उसमें पढ़ी तो उसमें लिखा था कि चिंता मत कर, बहुत जल्दी बड़े मंदिर बुलाऊंगा। तो मैंने जो भी होता है गुरुजी के रिलेटेड कुछ भी घर में, तो मैं सबको दिखाती हूँ, खुश होती हूँ। तो मैंने आके सबको दिखाया, देखो देखो गुरुजी ने ऐसे मुझे मैसेज भेजी है, बड़े मंदिर बुलाएंगे बहुत जल्द। तो सब हंसने लगे कि ये मैसेज तो सबके लिए ही होता है कॉमन, ये आपके लिए क्यों, जो भी पढ़ेगा सबके लिए ही है। तो मैंने बोला नहीं, सबके सबके नज़र में आते ही नहीं, सबके नज़र में नहीं हो। मैंने देखी तो ये मैसेज मेरे लिए ही है गुरुजी, देखना बहुत जल्द गुरुजी मुझे बुलाएंगे। तो ऐसे डिस्कशन होके तो फिर वो रह गया था कुछ पिछले की बात। तो फिर पूजा आंटी ने जैसे मुझे मैसेज किया, फ़ोन पे बताई कि मैं कल मुझे ये बस मिल गई है, मैं जाऊंगी, तो मैंने फटाफट, संडे था उस दिन, मैंने उसी टाइम मोबाइल लेके फिर उस वाला लिंक में चली गई, ई पास वाली लिंक में। जैसे ही मैंने लिंक खोली तो मंडे के लिए ही, पिछले मंडे के लिए कि, कि चलो अगर मुझे भी मिल जाए तो पूजा आंटी भी जा रही है, चली जाऊंगी। तो उन उसने तो उसी टाइम लिखा कि not available, seats are full हो गया। तो मैंने सोचा नेक्स्ट डेट देखूँ, नेक्स्ट डेट के लिए एक बार देख लूँ तो ट्राई करके डेट डाल के। तो नेक्स्ट डेट जो था फ्राइडे, फ्राइडे को जैसे ही क्लिक की तो देखा फर्स्ट जनवरी था। मेरा अंदर से इतना था कि गुरुजी प्लीज़ ये तो फर्स्ट जनवरी को फ्राइडे आया है, देखती हूँ। गुरु संगत जी आप मानेंगे नहीं, जैसे ही क्लिक की तो पूरा डिटेल उसमें खुलने लगा, एक के बाद एक नेम नेम भरो, ईमेल एड्रेस, सब कुछ जो भी होता है डालो, ईमेल एड्रेस, फ़ोटो दो, मोबाइल नंबर, ब्लड ग्रुप, ये सब देते देते जैसे ही मेरे फुल फिल हुआ तो उसके बाद एक जैसे नेक्स्ट आते हैं कि कोई रिलेटिव्स या और किसी को साथ में एक जना जिसको आप ले जाओगे तो उसके जो जिस टाइम आया तो मैंने अपने फ्रेंड की नाम लिखी, रूपा बनर्जी। तो उसके बाद उनके भी डिटेल मांग रहे थे मुझे कि उनके phone number email address, blood group, तो ये सब ना मेरे पास डिटेल नहीं था। मुझे लगा एक को लेते हैं या शायद नाम भरते हैं, इतना कुछ भी पता नहीं था। तो मैंने एकदम से सोची कि अगर मैं यहाँ से वापस बाहर निकल के आ गई तो फिर तो दोबारा मिलना बहुत मुश्किल है। तो मैंने एकदम से बोला कि रूपा मैडम के नाम हटा के मैंने अपने बड़े वाले बेटे के नाम डाल दिए सिद्धार्थ का, क्योंकि देखिए गुरुजी तो जानी जान है, हम लोग सच्ची कम बुद्धि है, तो इतना भी इतना जानने के बाद, इतना सत्संग सुनने के बाद भी ठीक तरह से फॉलो नहीं कर पाते। जैसे मेरे बेटे बेंगलोर से आए थे, गुरुजी का ही ब्लेसिंग था, तो मुझे भी तो चाहिए था बेटे को लेके शुक्राना करके आना। सोचती थी जब वो बेंगलोर में रहता था तब मैं बोलती थी तू जब आएगा तुझे ले जाऊँगा। बाद में भी मैं सोचती थी कि उसको लेके एक बार जाऊंगा, लेकिन मनी मन इस टाइम था कि फ्रेंड के साथ ही जाऊंगी, हम दोनों ही जाएंगे। तो मेरा तो वो दिमाग से थोड़ा साइड हो गया था। लेकिन देखिए गुरुजी जब जिसको बुलाना चाहते तो उस टाइम मैं रूपा आंटी के डिटेल्स फिलअप नहीं कर पाई और मैंने फटाफट उनके नाम हटा के अपने बड़े वाले बेटे को एक बार बोला कि तेरा नाम डाल रहा हूँ। तो वो बोल रहा था मम्मी हाँ छुट्टी ले नहीं पाऊँगा। मैं छुट्टी पहले से ले ले, तू जो मर्जी कर, तेरा नाम मैंने डाल दिया। तो फिर मैंने डाल दिया, तो फिर एक नोटिफिकेशन आया कि आपको एक नंबर दिया गया, तो वहाँ से आप ट्राई करते रहो, मैं देखते रहो आपका ई पास का क्या पोजीशन है। तो मैं तो उस टाइम ऐसे तो बहुत खुश थी, मैंने मुझे एक बार लगा कि पता नहीं ये कंफर्म हुआ या फिर होगा नहीं, तो और किसी ने भी बोला कि नहीं मान लो कंफर्म ही है आपका। तो कल मेरे शाम को मेरे कंफर्मेशन आ गया कि आपका कंफर्मेशन हो गया है, टाइम वाइम जो होता है वो हो गया। तो मैं बहुत खुश थी, मन में बहुत खुश था कि चलो गुरुजी ने नए साल के पहले दिन बुला रहे, गुरुजी के पास जाके सबके लिए अरदास करके आऊँगी कि गुरुजी नए साल सबके लिए खुशहाली से भर देना, हाँ सारे सबको खुश रखना, ये सब कुछ जो भी संकट आए इसको एकदम मुक्त कर दीजिए। आप आप भगवान ईश्वर है, आप आपके महिमा अपरंपार है, आप ही कर सकते हो इससे। तो ऐसे ही थी, बैठे हुई थी। फिर मैं अपने आ, मेरे ब्रदर जो है वो मालदा में रहते हैं, वो भी गुरुजी को फॉलो करते हैं। तो उन्होंने भी स्वरूप, ऐसे तो स्वरूप वहाँ से ही फोटो फोटोकॉपी तो नहीं, प्रिंट आउट करके निकल के वो अपने घर में रखते हैं। खुद भी अपना सेवा भी लिया है उन्होंने, जिसको भी जिसको भी कुछ प्रॉब्लम होता है, कुछ होता है, तो वो गुरुजी का स्वरूप खुद ही प्रिंट आउट करके उसको फ्रेम करके वो सेवा वो डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। तो हमेशा ऐसे ही करके वो खुद भी रखा था। तो मैंने कभी ऐसे तो लगता है कि गुरुजी के वहाँ से जो आता है वही गुरुजी का स्वरूप ब्लेसिंग्स होता है, लेकिन मैंने कभी माना भी नहीं किया कि इतने दूर रहते हैं और स्वरूप मिलना भी तो बहुत मुश्किल है, इतना दूर कैसे भेजूँ। तो ऐसे ही उन्होंने प्रिंट आउट करके अपने घर में गुरुजी का स्वरूप रखा था। तो मैं मन ही मन सोचती थी कि किसी टाइम मुझे मेरे मेरे पास एक्स्ट्रा स्वरूप आए, आ जाए तो फिर मैं उनको भेज दूंगी एक स्वरूप गुरुजी के। तो फिर वही सोचती थी गुरुजी आप जब चाहोगे आप अपने हिसाब से आप ब्लेसिंग लेके आप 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 ही जाओगे, आप ही जानोगे कब किसके पास जाना होता है, ये तो गुरुजी ही जाने। मैंने देखी बहुत उसके देखी। तो ऐसे ही ग्रुप में मैं जैसे आप लोगों को ऐसे ही गुरुजी का और भी सारे ग्रुप्स होते हैं, उसी में कोई संगत जैसे मैसेज अपने नंबर देते हैं और लिखते हैं स्वरूप के लिए कांटेक्ट कीजिए, फ्री सेवा है, ये है करके। तो एक दिन ऐसे हुआ तो मैंने पहले भाई के लिए भी सोचा नहीं था। मेरे एक मेरे एक नेबर है, उनसे एक दिन मेरे हस्बैंड का बात हुआ था, होते रहते हैं, तो उन्होंने बोला कि बिजनेस में बहुत अप्स एंड डाउन्स चल रहे, कुछ काम अटक गए, पेमेंट वेमेंट अटक गए हैं, तो ऐसे करके हुआ। तो मेरे हस्बैंड ऐसे आए हैं। अब जिसके भी आजकल तो कुछ भी प्रॉब्लम हम सुनते हैं संगत जी, आप लोगों को पता है गुरुजी के ध्यान आते हैं कि गुरुजी है, गुरुजी कृपा करेंगे, और यही लगता है गुरुजी सब सबके कृपा करें। उनका यहाँ आने का यही था कि सबको मैं कृपा बोलते थे, संगत नु ले लेके आ, संगत नु लेके आ, संगत नु जोड़। तो हमें भी लगता है कि हमें भी ये सेवा करना चाहिए, अभी भी हमें भी यही सेवा करना चाहिए। तो जिसको भी सुनते हो कोशिश करती हूँ एक बार गुरुजी के लिए ज़रूर बोलती हूँ। आगे गुरुजी जैसे बोला है कि बार बार बोलना नहीं, उसके आगे की कनेक्शन आगे की है, फिर हम छोड़ देते हैं। अगर कोई इंटरेस्टेड नहीं है तो ठीक है, एक बार बोलेंगे गुरुजी के लिए, दो बार, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि गुरुजी खुद ही चाहते नहीं थे गुरुजी को निरादर तो हम नहीं करते। तो उनके लिए सोचा है। तो मैं एकदम से सोचने लगी कि एक स्वरूप, फिर बिना स्वरूप के तो लोग गुरुजी को इतना फॉलो, इतना इफेक्ट दे नहीं पाते। शुरू शुरू में चाहिए कुछ हमें, जैसे अभी मन में गुरुजी है, हमेशा गुरुजी के अंदर गुरुजी को बिठा लिया तो इतना नहीं लगता, लेकिन शुरू में स्टार्टिंग में तो सबको ही चाहिए कि एक स्वरूप हो, कुछ हो। तो मैं मन ही मन सोच रही थी कैसे एक स्वरूप, फिर उनको जैसे सुना है, हस्बैंड भी बोल रहे थे कि उनको एक गुरुजी का स्वरूप देना, तो मैं बोली थी स्वरूप तो मेरे पास ऐसे और नहीं है, और बड़े मंदिर भी बंद है, सत्संग भी बंद है, कहीं जाती हूँ तो ब्लेसिंग मिलते थे ये सब चीज़, अच्छा देखती हूँ क्या करती हूँ। तो एक दिन ऐसे ही किसी ग्रुप में मैं सत्संग सुन रही थी, तो देखा किसी एक ने अपना फ़ोन नंबर दिया था और लिखा था कि स्वरूप के लिए कांटेक्ट करे, फ्री सेवा। लेकिन देखिए कभी गुरुजी के साथ जोड़ने के बाद सच बोलना चाहिए, झूठ नहीं बोलूँगी, उसमें थ्री तीन वो थे रूल्स थे कि जिसके पास सच गुरुजी का स्वरूप नहीं है वो ही करे, और एक ही मांगे, ज़्यादा नहीं, इससे ज़्यादा भी नहीं, और कुछ था। तो मैंने सोची थी कि ठीक है मेरे पास तो स्वरूप है, मैं लेकिन मैंने मनी मन सोचा कि गुरुजी मैं तो अपने लिए नहीं ले रही हूँ, अपने लालच में अपने घर में रख लूँगी वो स्वरूप, उसके लिए नहीं, मैं तो किसी को उन वो भी सेवा ही कर रहे, गुरुजी को किसी के साथ जोड़ रहे, तो उनको सेवा को मैं आगे ही बढ़ाऊंगी। तो मैंने मन ही मन सोचा और फिर उनके नंबर में मैंने व्हाट्सअप किया कि प्लीज़ मुझे एक स्वरूप चाहिए। तो उन्होंने बोला ठीक है आंटी, कैसे भेजूँ, मैं तो शायद जनकपुरी साइड के थे, मैं एक्चुअली विकासपुरी जनकपुरी कहीं के होगा, वहाँ के हूँ। तो आप, मैंने बोली मैं रोहिणी से, तो फिर उन्होंने बोला अपना आपका एड्रेस भेज दीजिए। तो इस दौरान मैंने उनको एड्रेस भेजी, तो स्वरूप आते, आने के लिए प्रोसेस चल रहा था, लेकिन इन the mean time मेरे हस्बैंड ने क्या किया पता नहीं उनको क्या था, मुझे भी बोला भी नहीं उन्होंने। गुरुजी को देखिए जहाँ जिसके पास जब जाना है गुरुजी, गुरुजी अपने हिसाब से अपने मर्जी से चलते हैं। हम अपने कैलकुलेशन, हमारा कैलकुलेशन कभी काम नहीं करता, दिमाग नहीं काम करता है कभी भी। मैंने ये चीज़ गुरुजी ने बहुत बार समझा दिया, कान पकड़ के समझा दिया। तो मैं एक दिन सुबह सुबह इन्होंने उठ के अपने उनके कार में एक छोटा सा स्वरूप रहते हैं गुरुजी का, उनको वो लेके और उन, वो भाई साहब के घर में लेके आ गए कि ये गुरुजी का स्वरूप है और ये आप रखना अपने पास, आप गुरुजी को जहाँ भी जाएंगे काम पे जाएंगे अपने पॉकेट में रख के जाना। फिर आके उन्होंने, मेरे बाद में फिर उन्होंने बोला कि मैं आज जाके मेरे कार में जो छोटा सा एक स्वरूप था, पॉकेट स्वरूप जो होता है, तो वो दे दिया। तो मैंने बोला जी आपने वो वाला दे दिए, तो मैंने तो किसी को, किसी से स्वरूप मांगा ही है कि उनको देने के लिए ही, तो ठीक है आपने देखा आपने कि मैं कोशिश कर रही हूँ कि स्वरूप एक अरेंज करने के लिए, ठीक है आपने जब दे दिया तो ठीक है। तो उसके बाद ये वाला स्वरूप आए तो मैंने ये स्वरूप को नमस्कार करके रखी घर में। तो एकदम से मेरे मन में जैसे गुरुजी ने ही थॉट डाले। गुरुजी देखिए लोग बोलते टेलीपैथी कर, करते हैं, बात करते हैं, क्या करते हैं, ये मुझे इतना नॉलेज नहीं है, लेकिन हाँ थॉट मेरा मन में थॉट आ जाते हैं और उसी थॉट से ही फिर मैं चलती हूँ, कुछ कुछ चीज़ कर, करती हूँ, उसी को फॉलो लगते हैं, हाँ गुरुजी का ये, ये आदेश गुरुजी का ही है। तो फिर मैंने, मुझे जैसे गुरुजी ने एकदम से बोला मेरे भाई के लिए कि उसको ये स्वरूप उसको भेज दे, तो मैंने बोला कि भैया को भेज देती हूँ, वो तो खुद, उनको तो अपनी तरफ से ऐसे स्वरूप एक भी नहीं गया था, वो खुद ही प्रिंट आउट करके निकल के अपने घर में भी रखा था। वो लोगों को दे रहे वो तो उनका सेवा है, ठीक है, लेकिन उनके पास उनको ब्लेसिंग ऐसे ही जाते हैं मानते हम, तो ये मैं भैया को भेज दूँगी। तो मैंने अपने भैया को उस दिन कोरियर से भेज दी थी। तो कल उसी टाइम पाँच बजे शाम को, पाँच साढ़े पाँच होगा कि छः होगा टाइम एग्जैक्टली मुझे पता नहीं, तो भैया ने मुझे फ़ोन करके बताया कि गुरुजी व्हाट्सएप में मैसेज किया कि स्वरूप आ गया है, मैं फ्रेम करने के लिए भी, फ्रेम भी हो गया है। तो मैंने फटाफट उनको फ़ोन किया और बोला कि गुरुजी को शुक्राना करना और गुरुजी को welcome करना है, उन दूर रहते उनको इतना पता नहीं होता है। तो मैंने बोला गुरुजी को आप welcome करो और अच्छे से शुक्राना करो कि गुरुजी आपके पास गए हैं, इससे पहले मैंने आपको कभी बोली नहीं थी, आप तो खुद प्रिंट आउट करे थे। ऐसे ही गुरुजी जो जब खुद जाते ऐसे ब्लेसिंग मिलते तो इसको बहुत अच्छे ब्लेसिंग मानते हैं, तो आप ऐसे करो। तो यही सब बात ही हो रहा था, गुरुजी के ही गुणगान कर रहे थे। और उसी टाइम नीलम आंटी का भी फ़ोन आया कि आंटी जी आप कल सत्संग कर, करिए लाइव। तो मैंने बोली सत्संग करूँ, और मुझे तो इतना कुछ, इतना भी, इतना अच्छा से सत्संग गुरुजी का गुणगान करना आता भी नहीं, मुझे तो कुछ भी नहीं आता, मैं तो अज्ञानी हूँ, कितना कुछ इतना भी नहीं है मुझ पे। ये तो गुरुजी का कृपा है कि गुरुजी अपने चरण में बिठा के क्या, क्या कुछ बुलवा लेते हैं, जो कुछ बोलते हो पता नहीं, आप लोगों का प्यार है, आप लोग प्यार से सुनते हो, फिर दोबारा आप बुलाते हो, इससे मतलब बहुत अच्छा लगता है। गुरुजी के परिवार ने ऐसे प्यार दिया है। तो मैं सोच रही थी आंटी अभी क्या करूँगी मैं, तो उसी टाइम मैंने आंटी को बोला आंटी मैं बहुत खुश हूँ इस टाइम, ये यही देखो सत्संग हो गया मेरे साथ, गुरुजी ने बड़े मंदिर के ई पास मिल गया है मुझे फर्स्ट जनवरी के लिए। तो उन्होंने बोला वाह गुरुजी अच्छा चलो गुरुजी शुक्राना कीजिए, आपको फर्स्ट को मिल जाए, आइए कल। तो मैंने बोली कि गुरुजी के पहले दर्शन करके आती हूँ, फिर मैं न्यू ईयर में आऊँगी सत्संग करने। तो उन्होंने बोला नहीं नहीं अभी सत्संग में एक बार आ जाइए, फिर न्यू ईयर में आना, साल की एंडिंग में भी एक बार आप सत्संग करो। तो आज फिर इसीलिए गुरुजी ने भी चाहा, चाहा होगा ये गुरुजी की, एकदम से मैंने फिर सोची का क्षमा चाहती हूँ गुरुजी के पास, उस टाइम एकदम से लगा था कि अभी क्या मैं सत्संग करूँगी, क्या सब तो सत्संग मेरा नया कुछ तो है नहीं है, और नए न्यू ईयर में करूँगी, इसके लिए क्षमा चाहती हूँ। गुरुजी के आदेश समझ में नहीं आया, लेकिन गुरुजी ने जब जब जो आदेश देता है उसी को हमें फॉलो करना ही हमें हमारा दायित्व है। तो इसीलिए मैं आज आपके पास फिर से आई हूँ, आपके समक्ष में बैठ के गुरुजी का गुणगान कर रही हूँ। गुरुजी का कृपा अपरंपार है, गुरुजी हमेशा हमारे अंग संग रहते हैं। गुरुजी को मन से जोड़िए, गुरुजी को मन से जोड़िए, सारे दुख दर्द बाधा विपत्ति सब कुछ दूर हो जाते हैं। गुरुजी ब्लेसिंग ही ब्लेसिंग देते, झोली भर के देते हैं। गुरुजी बोलते मांगो नहीं मानो, ये बात बहुत लोगों ने बोला, बहुत सत्संग सुनी है मैंने, अलग अलग लोगों की अलग अलग एक्सप्लेनेशन है, सारे एक्सप्लेनेशन सही लगते हैं, कोई भी वो नहीं लगता। जैसे बोलते मांगो पिता के पास, हम गुरुजी को अगर किसी ने पिता माना, बड़े भाई मांगा माना, कोई दोस्त माना, तो उनको क्यों नहीं मांगेंगे? उनसे मांगने के लिए कोई शर्म नहीं है, मांगते हैं हम पापा के पास मांग, मांगते नहीं हैं, मांगते हैं, लेकिन इसीलिए गुरुजी के पास मांगने के लिए बोलते हैं कि जिद में, जिद पे आते हैं बच्चे, जब जिद पे आते हैं पापा के पास जाके हम जिद करते थे, पापा ये चाहिए वो चाहिए, तो उनको हार के देना ही होता है। लेकिन वो चीज़ अगर अच्छा ना हो तो, तो फिर बच्चों का ही नुकसान है, हमारा ही क्षति है। इसीलिए बोलते हैं कि गुरुजी के पास मांगिए मत, अरदास कीजिए कि गुरुजी मुझे ये, मेरे लिए, मुझे ये लगता है, मुझे ये चाहिए, क्या ये मेरे लिए सही होगा?
अगर मैं, मुझे तो नहीं पता कि ये सही होगा कि नहीं होगा, लेकिन इस टाइम मुझे लग लग रहा है कि ये मुझे चाहिए, मेरे लिए बहुत अच्छा है, मुझे चाहिए। लेकिन आप तो ईश्वर हो, भगवान, साक्षात भगवान हो, आपको पता होगा अगर ये चीज़ मेरे लिए अच्छा है तो मुझे दीजिए। इस तरह से हमें भगवान को मानना चाहिए। तो मानने की अंदर ही तो मांगना भी हो गया, दोनों का काम एक साथ ही हो गया। उनके पास उनके पास अपने अरदास को राखी, रख दीजिए और गुरुजी को ही वो करने दीजिए कि कौन सा चीज़ कब हमें वो देना चाहती है, उनके ऊपर अपने ज़िंदगी को ज़िंदगी को छोड़ दीजिए। इसी तरह देखिए ज़िंदगी कितना सहज सरल हो जाते हैं सब कुछ करते हुए। आज के दिन देखिए लॉकडाउन जब से चल रहे हैं, मार्च के महीने से घर में बैठी हुई हूँ। पहले कहीं पे चले जाते थे, महीने में एक बार किटी में चले जाते थे, फ्रेंड्स के साथ मिलते थे, तैयार होते थे, वो कुछ हो जाते थे, सब बंद हो गया, बाहर जाना बंद हो गया। लेकिन गुरुजी कैसे बच्चों को ख्याल रखते हैं, अभी मैं सोचती हूँ, मन ही मन हंसती हूँ कि ऐसे तो घर में हम लोग ऐसे ही बैठे रहते हैं, कुछ कहीं जाना भी नहीं है, कुछ नहीं है, कोई तैयारी नहीं। तो गुरुजी बीच बीच में बोलते हैं चल तुझे तो जैसे घूमने जाती थी, किटी में जाती थी तो तैयार होती थी, सर संवरती थी, चल आजा मेरे पास, मेरे चरणों में आके बैठ और तुझे भी यही तो मेरे बच्ची, तू भी खुश रहे, घर में घर में बैठी है तो क्या हो गया। मेरे लिए मेरे लिए जैसे गुरुजी बोलते थे कि तैयार होके आना, हमेशा मंदिर में ऐसे ही मुँह लटका के हमेशा दुखी होके आना नहीं चाहिए, क्योंकि गुरुजी हमारा पिता है, पिता कभी नहीं ये देख सकते कि हमारे बच्चे मायूस है, दुखी है, हमेशा दुखी होके उनके पास नहीं जाना चाहिए। माँ बाप तो ये चाहते हैं ना, हमेशा चाहते हैं हमारा बच्चे खुश है, तो हम जब तैयार होके खुश होके गुरुजी के पास जाते हैं, गुरुजी भी बहुत खुश होते हैं, उनको बहुत खुशी होता है कि जिस जिस कारण हम आए, मैं आया हूँ जग को सुखी देखने के लिए, सबको सुख सुखी सुख देने के लिए, तो हम भी जैसे खुश खुश गुरुजी के पास जाते हैं, सज धज के तैयार होके जाते हैं, तो गुरुजी भी बहुत खुश होते हैं। तो हमें भी ये लॉकडाउन में गुरुजी ऐसे ही मौका दे रहे हैं बीच बीच में आके। मैं पहले किटी होता था तो किटी से पहले मैं जैसे थोड़ा सा घर में ही ऐसे उपटम लगाती थी, कुछ करती थी, तो बच्चे मेरे मेरे छोटा वाला बेटा भाग के ऐसे ही आते जाते मुझे देखता था और बोलता था मम्मा किटी। तो आजकल ये बात देखिए टाइम के साथ गुरुजी ने कैसे बदल दिया है। आजकल मुझे ऐसे करते हुए, जैसे कल मैं थोड़ा सा बैठी कि घर में बैठी हूँ, कल तो सत्संग है, ऐसे लगता है ना हमें, जैसे मेंटल एक ह्यूमन बीइंग के नेचर नेचुरल नेचुरल नेचर है कि कल सत्संग में आऊँगी तो थोड़ा सा कुछ मुंह पे वो कर रही हूँ, तो मेरे बेटा आके बोल रहे हैं मम्मा सत्संग, तो जय गुरु जी। तो वही लगता है माहौल घर का देखिए कैसे बदल गया। वही चीज़ एक ही किटी के लिए तैयार होती थी, आज गुरु जी के सत्संग करूँगी इस थी, ऐसे दिन बीत चल जाते थे। तो हम लोगों का एक फ्रेंड सर्कल के एक गुरु जी का एक व्हाट्सएप में ग्रुप है, तो गुरुजी देखिए कैसे मैसेज भेजते हैं। हम लोग बोलते हैं ना कि गुरुजी हमेशा अपने मैसेज को जो आपसे कराना है उसको आप तक पहुंचा देते हैं। तो उसको, उस पॉइंट को आपको पकड़ के, पकड़ना है, आपको फील करना है उस थॉट को कि ये मेरे लिए है, शायद गुरुजी मुझे ये आज्ञा दे रहे, इसको मैं फॉलो करूँ। तो हमारे जो एक ग्रुप था, ग्रुप है जय गुरु जी का, कुछ फ्रेंड्स की, तो उसमें ये रूपा आंटी वाली जो फ्रेंड है, इन्होंने मैसेज किया कि अमृत बेला बेला अटेंड करो। तो मेरे और एक आंटी, सहेली आंटी ने लिखी है, पूजा आंटी ने, कि मैं अटेंड करती हूँ। तो मैंने वही सुन के फटाफट लिखी ग्रुप में कि कैसे अटेंड करूँ, गुरुजी तो मुझे जगाते ही नहीं हैं। तो आंटी प्लीज़ प्लीज़ आप मुझे जगा देना। तो उस दिन से आप देखिए गुरुजी का तब से ही शायद आगाह हुआ था कि मैं वो करूँ, अमृत बेला अटेंड करूँ। तो उसके अगले दिन से रूपा आंटी मुझे साढ़े चार बजे, चार बीस पे, पच्चीस पे, जैसे भी उनके आँख खुलते हैं वो मुझे कॉल करती हैं, मोबाइल से कॉल करती हैं और हम उठ जाते हैं। तो कभी वो मुझे करती है, मैं कभी कभी उसको करती थी, करती हूँ। तो इसी तरह हम बुलबुल आंटी के अमृत वेला अटेंड करती करती हूँ। तो बहुत अच्छा लगते हैं उस टाइम सुबह उठ के मन की खुश हो जाते थे, जाते हैं। बुलबुल आंटी की जो सत्संग होते हैं वो भी बहुत अच्छे होते हैं, उन, उनके भी बातें सुन के बहुत अच्छे लगते हैं। तो एक दिन जैसे बुलबुल आंटी खुद ही बोल रही थी, बुलबुल आंटी हमें बता रही थी, तो उसी को एक बात मुझे बहुत ही अच्छा लगा। उन्होंने बोले, बोल रही थी कि ज़िंदगी में किसी के, सबके साथ प्यार से मिलिए, सिर्फ प्यार से मिलिए, उसके साथ मोह और कुछ नहीं जोड़ के रखना। अगर आप प्यार से लोगों को सिर्फ प्यार प्यार से ही मिलेंगे और मोह नहीं रहेगा तो आपके, आप एक्सपेक्टेशन भी नहीं रहेगा। आपको ये फील भी नहीं हुआ कि मैंने तो उनसे प्यार से मिला है, लेकिन देखो अगले वाले ने मेरे साथ ये बुरे बर्ताव किया है, ऐसे बोले हैं वैसे बोले हैं, इसका वो ही नहीं रह, ये चीज़ रहेगा ही नहीं। तो हम किसी के साथ बहुत अच्छा लगेगा। ये चीज़, ये इतना आसान नहीं है कि करना, लेकिन हम धीरे धीरे कोशिश करें तो क्यों ना हमारे सामने वाले, मैंने किसी से प्यार से बोली है, किसी को प्यार से कुछ दी है, किसी के साथ प्यार से चल रही हैं, अगर उन उस तरफ से उसी हिसाब से नहीं आ रहे हैं तो उससे क्या हो जाता है। जब एक्सपेक्टेशन नहीं रखेंगे, मोह नहीं रखेंगे, मोह नहीं रखेंगे तो हमें बुरा नहीं लगेगा। और उसके साथ ये भी बोल रही थी और एक बुलबुल आंटी, ये चीज़ भी बहुत अच्छा लगा कि जो हमारे कर्म होता है, लाइफ होता है, इस जन्म के बाद अगले जन्म में जाते हैं लोग। जैसे कई कई लोगों का अंदर ऐसे ही कुछ चीज़ को लेके बैठे रहते हैं एक एज तक, किसी का मान लीजिए काफ़ी एज हो गया, सिक्सटी हो गया, सेवेंटी हो गया, लेकिन उन्होंने कुछ चीज़ों को पकड़ के रखा है कि नहीं नहीं मैं उनके घर तो नहीं जाऊंगी, उन्होंने मेरे साथ ऐसे बर्ताव किया था, तो ये चीज़ को भूल नहीं पाते, उसको लेके ही उसको दिमाग में नेगेटिविटी बिठा के इस इस जीवन को छोड़ के चले जाते। फिर अगले जन्म में जब आते हैं तो उसी नेगेटिविटी को ही लेके आते हैं। जैसे कभी कभी हम किसी बच्चों के, किसी के मुंह से सुनते हैं ना नेगेटिव, हम सोचते नहीं कि छोटे बच्चे ऐसे कैसे बोलते हैं, मार दूंगा, ये कर दूंगा, आप अच्छे नहीं हो, आप बुरे हो। अब देखना कई कई बच्चों ऐसे बोलते हैं। तो उन, उनका एक्सप्लेनेशन यही था कि वही चीज़ लेके ही हम जाते जो दिमाग में बैठे रह जाता। तो अब फिर से जब हम नए ज़िंदगी में आते तो वही तो लेके आते, जो लेके जाएंगे वही तो लेके आएंगे। तो दिमाग में वो जो एक तो इसीलिए सबके साथ प्यार से मिलिए और एक्सपेक्टेशन मोह मत रखिए, तब आपको दुख भी बहुत कम होगा और ऐसे ही ज़िंदगी बहुत अच्छा हो जाएगा, बहुत खुशहाल हो, सब आपको अच्छे लगने लगेंगे, सब अच्छे, सब कुछ अच्छा ही अच्छा लगेगा। तो गुरुजी के पास बैठ के ये अमृत वेला अटेंड करके आंटी लोगों की जिससे भी जितना होते हैं अच्छे चीज़ को सुन के बहुत अच्छा लगता है। कुछ कुछ चीज़ को फॉलो करने की कोशिश करती हूँ। तो सबको बोलती हूँ, सब लोग गुरु परिवार तो हमारा बहुत अच्छा गुरु परिवार है, जो गुरु जी के साथ जुड़ गए हैं, उनके अंदर दया प्यार भाव तो बहुत है। मैंने ये चीज़ देखी है, बड़े मंदिर में जाके सेवादारों को देखी। इवन जैसे ही छतरपुर मेट्रो स्टेशन के नीचे से ही वो चीज़ पता लग जाता है, एक दूसरे को हेल्प करने का जो नेचर होता है सबका मैंने देखा है, सब एक दूसरे को ने, हेल्पिंग नेचर, कोई किसी को लिफ्ट दे रहे हैं, मतलब वहाँ का अलग ही माहौल होता है उस जगह का, गुरुजी के मंदिर के मिट्टी का पता है क्या है। गुरुजी जैसे थे एक दयालु भगवान, वहाँ से भोलेनाथ सबको प्यार करते हैं, सबको आशीर्वाद देने। तो उस जगह में भी जैसे ही जाती हूँ गुरुजी परिवार में, गुरुजी संगत में जब भी जाती हूँ, ये फील होता है कि हम सब एकदम एक दूसरे के लिए चीज़ है। तो ये चीज़ फॉलो कीजिए। फिर <clears throat> पिछले सत्संग में जैसे मैंने आप लोगों को शेयर की थी कि आंटी, एक आंटी ने मुझे बोली थी कि आप कुछ कुछ चीज़ करना, तो उन्होंने मुझे ये भी बोली थी कि सुखमनी साहब पाठ करना देखना बहुत अच्छे होते हैं, वो कष्ट काट जाते। तो हम लोग तो ऐसे बंगाली है तो हमें ये सुखमनी साहब पाठ की कुछ नॉलेज ही नहीं है, मतलब क्या होता है वो चीज़ मैं पता ही नहीं है। और वो सुन के मैं इतना अच्छे से वो भी नहीं की थी, मतलब उसको सुनी थी, उतना मुझे समझ नहीं आया था इन्होंने क्या बोला है, तो एक सुनी थी। <clears throat> तो उसका भी देखिए, तो वो उनको, वो तो सेवादार आई थी सत्संग कराने, तो उन्होंने उनको बोली, उन्होंने बोली थी गुरुजी नहीं मुझे बोल रहा है कि इसको आप पूरी तरह से मेरे तरफ खींच के ले आ। उन्होंने इतने बड़े बात बोली थी। 19 नवंबर में मैं गई थी वो सत्संग अटेंड करने के लिए, और उनके बाद देखिए मैं किस तरह से ऐसे गुरुजी के साथ एकदम से जुड़ गई हूँ। गुरुजी नाल मौजे में आके गुरुजी का गुणगान कराने के लिए, नीलम, नीलम जी के साथ बार बार आके गुणगान आप लोगों के साथ समक्ष में आके बैठ के, मुझे तो कुछ बोलना ही नहीं आता, मुझे तो इतना कुछ ज्ञान ही नहीं है ना, मुझे ठीक से हिंदी बोलना आता है, फिर भी गुरुजी ऐसे ही जैसे मुझे लगा आज, जैसे मुझे लगता है कि उनके मुँह से गुरुजी ने एकदम वही बात किया था। उन्होंने बोला था आंटी मुझे गुरुजी आदेश दे रहे हैं कि मुझे बोल रहे हैं कि इसको पूरी तरह से आप मेरे तरफ खींच के ले आ।
तो आप ऐसे करना, जहाँ पे भी सत्संग होगा आप जाना, या तो जा भी नहीं पाओगे, जैसे कोविड है अभी इतना सत्संग नहीं हो रहा है, तो आप <clears throat> Thursday Thursday को ना लंगर बना के खिलाना, जिनको भी हो तो खिला देना। तो गुरुजी जो चीज़ गुरुजी का आदेश मानना चाहिए हमें, जो सुन के किसी के थ्रू भी आए, किसी संगत के थ्रू भी आपके पास कोई मैसेज आते तो आप ये मानना कि ये गुरुजी का ही आदेश है, ये आपको खुशी खुशी मान लेना चाहिए। और गुरुजी को जो चीज़ कराना है आपसे वो तो करा के ही रहेंगे। तो ये सुखमनी साहब पाठ के लिए उन्होंने मुझे बोला था कि आप सुखमनी साहब पाठ करना, देखना कष्ट कट जाएंगे। तो मुझे तो ये चीज़ <clears throat> फिर मैं भूल गई, भूल गई मतलब इसका मुझे नॉलेज ही नहीं था कि सुखमनी साहब पाठ क्या होता है। जगजी साहब पाठ तो ये सुना है, सुबह जैसे अमृत बेले में चलते तो इसका थोड़ा सा है कि हाँ ये होता है, तो सुखमनी साहब पाठ का कुछ नहीं था। ये फिर दो दिन पहले जिस दिन वो, वो पूजा आंटी मुझे फ़ोन की थी तो उन्होंने वो, वो बात भी मुझे फिर से सुखमनी साहब की पाठ की बात सुनाई, मेरे कान तक आई। फिर मुझे एकदम रिकॉल हुआ कि गुरुजी ये तो ये मुझे ही फिर इंडिकेशन दे रहे हैं, गुरुजी मुझे थॉट्स दे रहे हैं, मुझे मैसेज भेज रहे हैं कि तूने ये की नहीं। फिर मैं अभी उनको बोला कि मुझे सुखमनी साहब पाठ क्या होता है मुझे तो पता नहीं है, क्या होता है बताओ। तो उन्होंने मुझे यूट्यूब में भेजा है एक हिंदी में जो होता है, तो उसको भी मैं चला के बैठ के 45 मिनट्स का जो होता है वो चलते रहते हैं, मैं उनके साथ साथ बात करती हूँ। तो गुरुजी मैं ये ये सब इसीलिए आपको सुना रही हूँ। तो गुरुजी जानी जान है, गुरुजी जैसे आपको चाहते हैं गुरुजी के फॉलो कीजिए, उनके हिसाब से चलिए, तो जीवन मुझे लगता है बहुत सिंपल हो जाते हैं, बहुत अच्छे हो जाते हैं। सारे चिंता ये सब तो रहेगा ही, काम काज सब कुछ घर का तो करने के बाद भी इतना टाइम मिलता है। कभी मैं सुबह से सारे काम करती हूँ, वो करती हूँ, उसके बाद भी मेरे थकान नाम की कोई चीज़ नहीं है, कितना एक्टिव लगता है अप, अपने आप को। तो गुरुजी के जैसे हम लोग दिसंबर से जुड़ी थी, थर्टी फर्स्ट दिसंबर के प्रोग्राम में बड़े मंदिर गई, बहुत अच्छे होता है प्रोग्राम। सो वहाँ पे बाहर जैसे स्टेज होता है वहाँ पे गान वो सब में वो शब्द वगैरह चलता है, तो वहाँ पे जाके ना कमली हो गई या कमली हो गई या वो वाला गाना हम सुनते थे। तो हम सारे बंगाली लोग तो कभी थोड़ा शुरू में तो हिंदी इतना वो सारे वर्ड्स का मीनिंग नहीं पता था। मेरे एक सहेली बोलती थी ये कमली क्या होता है, तो हम लोग खूब हंसते थे कि कमली मतलब दिमाग दीवानी हो गए गुरुजी, पागल कर दिए हैं गुरुजी के। तो वो सुनते थे, वो फील वो चीज़ फील नहीं होता था अंदर। लेकिन आज के दिन आज इस जगह में आ गई हूँ, सच में गुरुजी ने कमली कर दी है। और भी दो चार जगह में जैसे चैताली आंटी आंटी जी का लाइव सत्संग सुनी, चैताली आंटी भी कमली हो गई यहाँ करके वो करती थी। तो आज सचमुच मैं गुरुजी के प्यार में कमली हो गई।